नमस्कार साथियों, तो करंट अफेयर्स की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं। आज शुरू कर रहे हैं हम बच्चों करंट अफेयर्स किस चीज़ की, जो हमारी पूरे साल की करंट अफेयर है, ठीक है, उसकी जो करंट अफेयर हम शुरू कर रहे हैं। और अभी हमने दो चीज़ों को टारगेट किया हुआ है, जीडी और जो अधिकारी सीरीज के लिए जो फैक्चुअल क्वेश्चन आएंगे, क्या फैक्ट्स रिलेटेड जो क्वेश्चन आएंगे। आज मैंने देखे बच्चों जीडी के तो जो क्वेश्चन हैं पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं हम, लेकिन अधिकारी बैच का जो ये जो आर ओ ए आर ओ वाला एग्जाम था इसके पिछले वाले क्वेश्चन पढ़े और सीधे सीधे फैक्चुअल भी उसमें बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो हम उन फैक्चुअल सवालों की तरफ इस वाली जो शाम की सीरीज है इससे उन्हें कवर करेंगे बच्चों, ठीक है। बहुत जो एक सबसे ज़रूरी चीज़ पढ़ाई करते वक्त होती है, होती है खुद में भरोसा। तो हम जो है ये भरोसा जो है हमें कब होता है बच्चों, ये भरोसा हमें तब होता है जब हम कुछ जिस तरह की चीज़ें करना चाह रहे हैं ना उस तरह की चीज़ें हम कर पाएँ कुछ, यानी हम मेहनत कर रहे हैं और कुछ फिर कर पाएँ। तो हम अभी शुरुआत में एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो आपको ये भरोसा दिलाएगा कि मैं ये करंट अफेयर या ये तैयारी मैं कर भी पाऊंगा या नहीं। नोबेल पुरस्कार सारे के सारे विदेशी नाम होते हैं और जब विदेशी नाम होते हैं तो याद करना उनको इतना आसान होता नहीं है। तो हम आज केवल मैं इसी टॉपिक को आपको करवाऊंगा याद। तो जब हम ये देखेंगे क्या हम इतना महत्वपूर्ण और इतना मुश्किल टॉपिक क्या याद कर सकते हैं, अगर हम इसे याद कर सकते हैं तो बाकी चीज़ों को भी याद कर लेंगे और ये आपके अंदर एक भरोसे की, एक कॉन्फिडेंस की फीलिंग बढ़ाने वाला काम होगा बच्चों। कोशिश हमारी रहेगी कि शाम की क्लास को हम शाम की क्लास में याद करवाएं, ठीक है। शाम की क्लास मैं इसके नोट्स बनाने के लिए भी आपको नहीं कहूँगा, है ना, नोट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बच्चों, क्योंकि वो जो नोट्स हैं उसकी बजाय मैं आपको हर क्लास के लास्ट में मेरी ये कोशिश रहेगी कि आप पूरी क्लास का एक जिस्ट पाँच मिनट या छः मिनट के अंदर पूरी क्लास का एक रिवाइज करा दिया जाए। तो जब आपको रिवीजन की ज़रूरत महसूस हो तो वो लास्ट की पाँच या छः मिनट की वीडियो आपको देखनी है, पूरा का पूरा आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर है बच्चों? क्लियर है? करें शुरू? बाकी हम बात करते रहेंगे धीरे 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 धीरे, हम जो भी आपके सवाल हैं उनको भी लेते रहेंगे। एक क्लास आएगी, दूसरी आएगी, तीसरी आएगी, लेकिन अभी हम शुरुआत कर देते हैं। एक जो और ज़रूरी चीज़ मैं बताना चाह रहा था कि हर वीक अब हम एक ऐसी क्लास ज़रूर करेंगे जिस क्लास में ऐसे टॉपिक्स करेंगे जो किसी भी टॉपिक में करंट जो कवर नहीं होता, यानी विविध टाइप की भी करंट अफेयर पूछी जाती है जो पर्टिकुलर एक टॉपिक में आती नहीं है। तो हर वीक में एक क्लास उसकी रखेंगे। तो पहले आप शुरू कर दीजिए, फिर हम रोजाना इसके बारे में बात आराम से करते रहेंगे। आज ज्यादा बात इसके बारे में नहीं करेंगे बच्चों। नोबेल पुरस्कार की बात चल रही है, नोबेल प्राइज जो अभी दिए गए 2023 के, <coughs> तो सबसे पहले तो किसकी याद में दिए जाते हैं, किसकी याद में दिए जाते हैं? तो बच्चों अल्फ्रेड नोबेल। क्या? <coughs> अल्फ्रेड नोबेल। पहला सवाल बनता है नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिए जाते हैं। मैं आपको साथ में बताता भी चलूंगा कि किस तरह के सवाल आपसे एग्जामिनर पूछने वाला है। तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में। दूसरा सवाल बनता है अल्फ्रेड नोबेल का संबंध किस देश से था? तो वो स्वीडन के थे। कहाँ के वैज्ञानिक थे? वो स्वीडन के वैज्ञानिक थे। कहाँ के थे बच्चों? स्वीडन के, ठीक है। और उनकी जो सबसे महत्वपूर्ण खोज है उसे डायनामाइट माना जाता है। क्या माना जाता है बच्चों? डायनामाइट, ठीक है। तो ये जो डायनामाइट की खोज किसने की थी? तो ये की थी अल्फ्रेड नोबेल ने। पहले स्लाइड से आपके लिए तीन ही सवाल बनते हैं। पहला सवाल कौन सा बनता है कि किसकी याद में? तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में। कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो स्वीडन के वैज्ञानिक थे। और डायनामाइट की खोज किसने की थी? अल्फ्रेड नोबेल ने की थी। ये सीधे सीधे तीन सवाल पूछेगा बच्चों। दूसरा जो सवाल बनता है आपका कि इनकी शुरुआत कब हुई, नोबेल प्राइज जो है कब स्टैब्लिश हुए? तो 1901 में, यानी 1901 में। कब से शुरुआत हुई बच्चों? 1901 से शुरुआत हुई थी इनकी। किनकी बच्चों? नोबेल जो पुरस्कार हैं। जब ये शुरुआत हुई 1901 से, तब इतने क्षेत्रों में नहीं दिया जाता था जितने में आज दिया जाता है, क्योंकि एक पुरस्कार हमारा बाद में भी ऐड हुआ, ठीक है। चलो, कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो छह। कितने एरियाज हैं बताओ, कितने एरियाज हैं जिनमें दिया जाता है? तो छह एरिया हैं, और वो कौन-कौन से हैं? शांति के क्षेत्र में ये दिया जाता है, ठीक है। दूसरा साहित्य के क्षेत्र में ये दिया जाता है। तीसरा भौतिकी के क्षेत्र में ये दिया जाता है, यानी peace literature physics, peace literature physics. Number चार रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में ये दिया जाता है। नंबर पांच पे ये बायोलॉजी में नहीं दिया जाता। कोई कोई पूछता है क्या बायोलॉजी में दिया जाता है? तो बायोलॉजी में बच्चों ये नहीं दिया जाता, ये दिया जाता है किसमें? फिजियोलॉजी या मेडिसिन में। किसमें? फिजियोलॉजी या मेडिसिन में। और नंबर छह ये इकोनॉमिक्स में दिया जाता है। इसमें इकोनॉमिक्स में। नंबर छह पे इकोनॉमिक्स को इसलिए भी रखा है कि सबसे बाद में यही शुरू हुआ था, सबसे बाद में यही वाला शुरू हुआ था। एक काम तो कर दोगे, एक बिल्कुल ईमानदार, जिन्होंने शुरू से क्लास ली है, एक ईमानदार कमेंट इस क्लास के बाद छोड़ देना कि क्या आपको इस क्लास का जो मैंने पढ़ाया है लगभग 50% प्लस क्लास में ही याद हो गया या नहीं। क्योंकि मेरी कोशिश रहेगी आपको चीजें क्लास में ही याद करवाई जाए। बिल्कुल ईमानदार रिव्यू, जिन्हें लगता हो कि भाई परसेंटेज भी बता सकते हैं कितना परसेंट हुआ, तो वो भी बता दीजिएगा क्लास के लास्ट में। तो कितने क्षेत्रों में? छह क्षेत्रों में। शांति के क्षेत्र में दिया जाता है जी बच्चों, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, भौतिकी यानी फिजिक्स के क्षेत्र में दिया जाता है, रसायन के क्षेत्र में यानी केमिस्ट्री के में दिया जाता है, बायोलॉजी में नहीं दिया जाता, चिकित्सा यानी कि जिसे मेडिसिन या फिजियोलॉजी हम कह देते हैं उसमें दिया जाता है, और इकोनॉमिक्स में भी दिया जाता है। ठीक है, इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी थोड़ी। शांति का नोबेल पुरस्कार <laughs> देखो शांति का तो ईरान की एक एक्टिविस्ट हैं, ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती हैं, मानव अधिकार के लिए काम करती हैं। कहाँ की हैं? ईरान की, और नाम है नरगिस मोहम्मदी। हम इनकी जगह क्या कर देंगे? नरगिस मोहब्बती। ठीक है, नरगिस मोहब्बती, मोहब्बत, और मोहब्बत बच्चों यानी शांति का जो संदेश देने वाला हो, मोहब्बत का संदेश मतलब शांति का संदेश देने वाला हो, तो ध्यान रखना है नरगिस मोहब्बती। ये हमने याद कर लिया, ईरान की मानव अधिकार कार्यकर्ता हैं। कौन है? ईरान की ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं बच्चों, याद रखना है। ये क्लास एक दो सवाल आपके कॉमन होंगे, क्या रोज होगी? बिल्कुल बच्चों, ये छह दिन कम से कम वीक में होगी। फिर दूसरा सवाल आपका रहता है क्या यूट्यूब पे ही होगी? तो ये वाली क्लास यूट्यूब पे ही होगी बच्चों। ठीक है, दो सवाल आपके कॉमन जो बार बार नजर आ रहे हैं। तो ईरान की मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं नरगिस मोहम्मदी, ध्यान रखना है बच्चों। ईरान में महिलाओं का उत्पीड़न जो होता है उसके खिलाफ आवाज उठाने में इनका क्या है बच्चों, महत्वपूर्ण रोल है। और वहां पर महिलाओं के मानवाधिकार के लिए लड़ाई लड़ती हैं नरगिस मोहब्बती, इसलिए हमें याद रखना है नरगिस मोहब्बती। ठीक है, नरगिस मोहब्बती ईरान की मानवाधिकार कार्यकर्ता है। नाम मोहम्मदी है लेकिन हम याद करेंगे मोहब्बत, मोहब्बत का मतलब शांति, शांति का मतलब शांति का नोबेल पुरस्कार बच्चों। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है, नरगिस मोहम्मदी ने पुस्तक लिखी है जिसका नाम है व्हाइट टॉर्चर। और ये बच्चों ये वाली पुस्तक भी उन्हीं चीजों पे है, जो टॉर्चर होता है ना उसी के ऊपर है महिलाओं का। तो व्हाइट टॉर्चर जो है इसकी लेखिका, इसकी ऑथर कौन है? नरगिस मोहम्मदी है, ये भी आपको याद रखना है। शांति के लिए नोबेल देता कौन है? अब आपसे पूछा जाए, कई बार पूछा जाता है शांति के लिए नोबेल देता कौन है? ये जो पैसा है नोबेल वाला फाउंडेशन ही देता है, ये बात ठीक है, लेकिन बच्चों ये शांति के लिए देता है। नॉर्वे की जो संसद है ना, वो पांच सदस्य की एक समिति बनाती है। क्या बनाती है? एक समिति बनाती है पांच सदस्यों की, और ध्यान रखना है वही प्रदान करता है शांति का नोबेल, यानी फाइनलिस्ट वही देते हैं बच्चों। ठीक है, <coughs> चलो।
ये हो गई नरगिस मोहम्मदी। अगले सवाल पे आ जाओ, साहित्य का नोबेल। साहित्य का, अब आप जानते हो ना साहित्य, हम यहां साहित्य हिंदी साहित्य कर देते हैं, इस साहित्य को हम क्या कर देते हैं, हिंदी साहित्य। अब देखो बच्चों, एक नाम है जॉन, जॉन फासे, जॉन फासे। अब जॉन जो है, जॉन ने सारी पढ़ाई करी है इंग्लैंड में। कहां पे की है बच्चों? इंग्लैंड में की है, यानी कि सारी की सारी अंग्रेजी मीडियम की पढ़ाई जॉन ने की। और अब जॉन को दिलवा दिया हिंदी साहित्य। नोबेल को हमने याद रख लिया कि ये साहित्य मतलब हिंदी साहित्य, ऐसे हम मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए। और जॉन को दिलवा दिया साहित्य। अब जॉन को पढ़ रहे हैं, पढ़ने पढ़ रहे हैं कबीरदास, अब जॉन को पढ़ने पड़ रहे हैं सूरदास, अब जॉन को पढ़ने पड़ रहे हैं तुलसीदास। तो जॉन की समझ में आया कुछ? जॉन से पूछा भाई क्या हाल है, साहित्य ठीक तो लग रहा है? कि भाई फंस गया मैं तो, भाई जॉन तो फंस गया, ये समझो जॉन तो फंस गया, क्योंकि हिंदी की तो पुस्तक आती नहीं थी, अब हिंदी की पुस्तकें पढ़नी पड़ रही हैं, तो भाई जॉन तो फंस गया। तो साहित्य का पुरस्कार याद रखना है बच्चों, जॉन फासे। कौन? जॉन फासे को दिया गया है, ध्यान रखना है। साहित्य का परा यानी साहित्य लेके, लिटरेचर लेके जॉन फंस गया। क्या हो गया? साहित्य लेके जॉन फंस गया बच्चों, ठीक है, फंस गया, याद रखना है, ठीक है। कौन प्रदान करता है? तो स्वीडिश साहित्य एकेडमी, वो नॉर्वे की संसद दे रही थी शांति वाला, पांच सदस्यीय क्या समिति बनाकर, एक कमेटी बनाकर, जिसमें पांच मेंबर यानी फाइव मेंबर्स थे। अब जो स्वीडिश एकेडमी ऑफ लिटरेचर है, यानी स्वीडिश साहित्य अकादमी, कहाँ की? स्वीडन की ही बच्चों, वो नॉर्वे की संसद दे रही थी, ध्यान रखना है। ये स्वीडन की साहित्य अकेडमी जो है वो देती है। और जॉन फासे को ये किसके लिए दिया गया है? नाटकों के लिए और गद्य के लिए। नाटक जो लिखते हैं और गद्य जो लिखते हैं उनके लिए दिया गया है। तो ये दोनों चीज आपको याद हो गई, ठीक है। अब तक दो नाम याद हो गए, हुए या नहीं? जॉन फंस गए और नरगिस मोहब्बती मोहम्मद मोहब्बत फैला रही हैं, यानी कि क्या फैला रही हैं? शांति फैला रही हैं। तो दो नाम हो गए हैं। तीसरे नंबर पर देखो जॉन की क्या हालत हो गई है, साहित्य पढ़ पढ़ के बाल भी कोई इधर को पड़ा है कोई इधर को, फंस गया बेचारा। ये ये बेचारा चाहता नहीं था कि हम ये लें, लेकिन फंस गया है बेचारा, इसके साथ बड़ी सहानुभूति रखनी है, ठीक है। चलो अब चिकित्सा का नोबेल, चिकित्सा, ठीक है, चिकित्सा का नोबेल आपको ध्यान रखना है कि पहले जो छोटे बच्चे, जब हमारे जैसे हमारी पिछली पीढ़ी थी ना, तो कोई भी कुछ भी कर लेता था, है ना। किसी को बंदर खा गया, किसी को कुत्ता खा गया, हल्दी लगा लिया, नमक लगा लिया, मिर्च लगा लिया, बस यही काम कर दिया। पर अब क्या करते हैं लोग, अब तो अगर किसी को कैट खा जाए, यानी बिल्ली भी क्या मार दे, बिल्ली भी अगर क्या मार दे ना, क्या मार दे, अगर थोड़ा सा पंजा मार दे ना बिल्ली, तो क्या कहते हैं, तो क्या करते हैं, डू माने करना, वीजमैन को हम मान लेते हैं वाइजमैन, वीजमैन को हम मान लेते हैं वाइजमैन, और वाइजमैन मतलब बुद्धिमान आदमी। तो बुद्धिमान आदमी क्या कहते हैं, भैया इंजेक्शन लगवा लो, इंजेक्शन लगवा लो, डू वीजमैन। वो कहते हैं कि बुद्धिमान आदमी क्या करता है, अगर कैट ने भी थोड़ा सा खा लिया ना तो उसकी चिकित्सा कैसे करते हैं बुद्धिमान आदमी, कैसे उसकी बच्चों मेडिसिन लेते हैं, तो कहते हैं कि भाई क्या वैक्सीन लगवा लेते हैं भाई साहब, पता नहीं है आजकल क्या क्या बीमारी, रेबीज वेबीज क्या क्या चल रहा है, वैक्सीन लगवा लो अगर कैट ने खा लिया है ना। अगर भाई बुद्धिमान हो तुम, वाइज मैन हो, कैट ने खा लिया है, अगर बुद्धिमान हो तो क्या लगवा लो, वैक्सीन लगवा लो, वैक्सीन। और ये जो है किस विषय के लिए दिया गया है, एमआरएनए टीकों पर उनका जो महत्वपूर्ण कार्य उन्होंने किया है उसके लिए दिया गया है। और एमआरएनए वैक्सीन भी बनती है, एमआरएनए की वैक्सीन भी बनती है। तो हो गया ना, कैट ने खाया और वाइज मैन ने जो टीके हैं ना वो लगवा लिए, एमआरएनए टीके यानी कि वैक्सीन लगवा ली वाइज मैन ने। ठीक है, इतना याद रहेगा। तीन मैंने आपको याद करवा दिए, ठीक है, तीन मैंने आपको याद करवाए। कौन कौन से याद करवा दिए मैंने आपको याद करवा दी बच्चों, नरगिस मोहब्बती यानी नरगिस मोहम्मदी शांति का मिला था। मैंने आपको बता दिया साहित्य में बेचारा जॉन फंस गया था, साहित्य में कौन फंस गया था, जॉन फंस गया था। मैंने आपको बता दिया कि चिकित्सा कैसे करवाते हैं अगर किसी को कैट ने काट लिया, कैटलिन कैट ने काट लिया ना, तो वो क्या करते हैं, अगर वो बुद्धिमान होते हैं तो आजकल टीका लगवा लेते हैं भाई साहब, क्योंकि आजकल दुनिया भर की बीमारी चल रही है। तो ये मेडिसिन का भी हो गया, ठीक है, मेडिसिन का भी हो गया है बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। <laughs> बच्चों आज आपके इतने सारे कमेंट हैं कि मैं सारे कमेंट तो करा नहीं सकता आपको, है ना, आपके जवाब यहाँ पे, तो इसलिए जो भी आपके महत्वपूर्ण कमेंट हैं आप ऐसा करिए, आप उन्हें इस पे वीडियो पे ऑफलाइन डाल दीजिएगा जब क्लास खत्म हो जाए, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, हम उन्हीं कमेंट्स को जो जो ज़रूरी हैं, जो महत्वपूर्ण हैं, उनको हम कल क्लास में या क्लास से पहले पाँच मिनट की वीडियो में बता देंगे आपको, ठीक है। चलो, चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो ये कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट करता है। कौन करता है बच्चों? कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट। ये थोड़ा सा हमें रखना है याद, ठीक है। चलो, अर्थशास्त्र का नोबेल, अर्थशास्त्र का मतलब ही है खूब सारा जिसपे पैसा हो, पैसा हो। क्या हम, हमें क्या होता है बच्चों, अगर हम कहीं ऊपर जा रहे हो पहाड़ों पे तो हमें ना क्लाउड मतलब जो बादल है घेर लेता है, है ना। क्लाउड मतलब हमारे चारों तरफ जो घेर लेता है ना, उसे कह देते हैं हम क्लाउड, ठीक है। तो यहाँ पे है क्लाउडिया, क्लॉडिया गोल्डिन। तो ये भाई अर्थशास्त्र का क्या है? क्लॉडिया गोल्डिन, यानी कि क्लॉडिया गोल्डिन है ना, यानी कि जैसे क्लाउड घेर लेते हैं ना चारों तरफ से, वैसे ही गोल्डन चीजों ने घेरा हुआ है चारों तरफ से। यहाँ एक रानी हार है, यहाँ पे कुछ और है, माथे पे कुछ और है, यहाँ कान में कुछ और है, नाक में कुछ और है बच्चों। यानी कि पूरी तरीके से किसको किया हुआ है, पूरी तरह से जैसे बादल घेर लेते हैं ना, वैसे ही गोल्ड ने घेरा हुआ है। ठीक है, किसने घेरा हुआ है? गोल्ड ने घेरा हुआ है, गोल्ड ने घेरा हुआ है, याद रखना है। और अगर ग्रेटर नोएडा में जहां हमारा स्टूडियो है ना, उसकी उसकी उसमें बात करें तो यहाँ लड़कियों को लौंडिया बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं बच्चों? लौंडिया। तो लौंडिया बिल्कुल गोल्डन हो रही है भैया, गोल्डन मतलब चारों तरफ से गोल्ड के गहने पहने हुए हैं। ठीक है, अगर आप इसे भी याद कर लोगे तो ये भी ठीक है। या तो क्लाउडिया मतलब चारों तरफ जैसे बादल घेर घिर घिर आ जाता है ना, घेर लेता है चारों तरफ से, वैसे ही गोल्डन मतलब, गोल्डन मतलब गोल्ड, और गोल्ड का मतलब हो जाएगा आपकी इकोनॉमिक्स से। किससे हो जाएगा बच्चों? इकोनॉमिक्स से आपका हो जाएगा गोल्ड का। ठीक है, चलो इसके किस लिए दिया गया है? तो महिलाओं के श्रम बाजार के परिणामों के बारे में जो हमारी समझ है उसको और बेहतर करने के लिए, यानी to improve our understanding of women's labour market outcome. ये हिंदी अंग्रेजी दोनों में रखी है पीडीएफ, ताकि बच्चों को ज्यादा दिक्कत ना हो। ठीक है, तो क्लॉडिया गोल्डन भी हो गई। अब हमारे कौन कौन आगे जरा याद करके देखो, क्या नरगिस मोहम्मदी शांति का लेके आई थी? नरगिस मोहम्मदी क्या शांति का पुरस्कार लेके आई थी बच्चों? क्या जॉन फंस गया था साहित्य लेकर? जॉन फंस गया था क्या साहित्य लेकर बच्चों? साहित्य लेकर। और क्या बच्चों कैटलिन जो थी, कैटलिन वाला जो था, यानी ड्रू वीजमैन, ड्रू वीजमैन, यानी कि जब कैट यानी बिल्ली काट जाती है तो वाइजमैन क्या करते हैं? टीका वीका लगवाते हैं। कैसे इलाज करवाते हैं? टीका वीका। तो चिकित्सा का ये दोनों लोगों को हो गया था, चिकित्सा का इन दोनों लोगों को हो गया था बच्चों। ठीक है, और क्लाउडिया गोल्डन हो गई आपकी कौन? क्लाउडिया गोल्डन हो गई अर्थशास्त्र वाली। कौन सी बच्चों? अर्थशास्त्र वाली। ठीक है, चलो तो स्वीडन का एक केंद्रीय बैंक है स्वेरिग्स रिक्स बैंक, ये देता है। वैसे भी अर्थशास्त्र से संबंधित क्या चीज है? ये होती है बच्चों बैंक। अर्थशास्त्र से संबंधित चीज तो क्या है, महत्वपूर्ण चीज बैंक ही तो है, तो इसलिए इकोनॉमिक्स वाले को देता है स्वीडन का केंद्रीय बैंक स्वेरिग्स रिक्स बैंक बच्चों। ठीक है, ये हो गई क्लोडिया गोल्डन। देखो गोल्ड वाली ये चेन पहन भी रखी है इन्होंने, है ना, पहन भी रखी है, कानों में भी पहन रखे हैं, ये भी पहन रखी है चेन, यानी कि वैसे भी याद हो जाएगा क्लोडिया गोल्डन। अच्छा आपको नहीं दिख रहा होगा, आपका छोटा फोटो है ना, इसमें बड़ा है स्क्रीन में तो मुझे दिख रहा है। ठीक है, सोने की चेन पहनी हुई है इन्होंने। चलो।
भौतिकी का याद करना बहुत महत्वपूर्ण है और भौतिकी का याद करना बहुत मुश्किल भी है। देखो कितना मुश्किल है, ये इतना मुश्किल है <coughs> कि इसे याद करने में आपको दो, दो, दो मिनट लग जाएंगी। एनी, एनी एक लड़की का नाम है, एनी एल हुइलियर, हुइलियर मतलब हो हल्ला। एनी खूब हो हल्ला करती है, जब कोई घड़ी लेती है तो हो हल्ला करती है, जब कुछ गाड़ी लेती है तो हो हल्ला करती है। एनी को बुलेट मिल जाए भाई आर डब्ल्यू से तो हो हल्ला करती है, एनी को फोन मिल जाए तो हो हल्ला करती है। तो यानी कि एनी बहुत हो हल्ला करती है भौतिक चीजों के बारे में। यानी भौतिक जानते हो ना, दो तरह की चीजें हैं, एक तो है आध्यात्मिक चीजें जो ईश्वर से जुड़ी हुई हैं, और एक है भौतिक जो हमें सामने दिखती हैं। अरे इसके पास ये गाड़ी, इसके पास ये जो है फोन, इसके पास ये बाइक, इसकी शर्ट इतनी महंगी, तो ये सब भौतिक चीजें हैं। तो एनी जो है बहुत हो हल्ला करती है भौतिक चीजों के, यानी कि फिजिकल वाली जो चीजें हैं उनको देख के, ठीक है। तो एनी की आई बच्चों नानी। अब नानी क्या करती है, नानी तो समझाती है ना बच्चों को। तो एनी की नानी कह रही है प्यारी इन चीजों के ऊपर ज्यादा ईगो में ना रहते, प्यारी है ना। नानी तो क्या कहेंगी, प्यारी तो बोलेंगी अपनी बेटी को, अपनी देवती को, तो कहेंगे प्यारी इन जो ये जो भौतिक चीजें ये किसी की नहीं हुई, ये किसी की भी नहीं हुई, ये आज मेरे पास हैं, कल आपके पास होंगी, परसों तीसरे के पास। यानी कि ये सब क्या है, ये सब घूमता रहेगा संसार में, किसी का नहीं हुआ ये। तो प्यारी ये जो ये जो हो हल्ला करती है ना तू कोई भी चीज लाने के बाद, प्यारी ईगो में मत रहा कर, कुछ भी नहीं रखा है ना, इस ईगो को फेंक दे, फेरेंक फेंक दे बिल्कुल, है ना, इस पे क्रॉस लगा दे ईगो पे। ये ईगो करने लायक नहीं है ये जो चीजें हैं, क्योंकि ये जिंदगी में किसी की नहीं हुई, ये आज आपकी है, कल किसी और की है, परसों किसी और की है, ठीक है बच्चों। तो यानी कि एनी एल हुइलियर हो हल्ला मचा रही थी, नानी ने आके कहा प्यारी ईगो में मत रहे, फेंक दे इस ईगो को दूर, क्रॉस लगा दे। और भौतिक चीजों के बारे में हमारी बात चल रही थी, किसकी चल रही थी, भौतिक चीजों के बारे में बच्चों, ठीक है। चलो, तो इन्हें किस लिए दिया गया है, जैसे कि किनको दिया गया था बच्चों, नाटक वाला दिया गया था गद्य के लिए और नाटकों के लिए, सॉरी साहित्य वाला गद्य के लिए और नाटकों के लिए, ठीक है। वैसे ही जो श्रम बाजार में महिलाओं की स्थिति है उसके बारे में समझ के लिए हमें किसका, अर्थशास्त्र का दिया गया था। वैसे ही फिजिक्स का दिया गया है, जो प्रकाश के एटो सेकेंड पल्स उत्पन्न करने में अग्रणी प्रायोगिक तकनीकों के लिए दिया गया। यानी फोर क्या बच्चों, pioneering experimental techniques in generating Attosecond pulses of light. ये बस थोड़ा सा याद रखना है, ठीक है, है ना। ऐसे ऐसे भी याद कर सकते हैं। इसे कैसे याद कर सकते हैं कि भौतिक चीज तो सेकंडों में चली जाती हैं भाई, ये तो सेकंडों में निकल जाती हैं इधर उधर, ये किसी की सगी नहीं होती, ये सेकंडों में निकल जाती हैं। और जब बस एक वर्ड आपके दिमाग में रह गया ना, तो अगर ये पूछा जाएगा तो ये वहां भी आप बता दोगे, केवल एक वर्ड से भी बता दोगे बच्चों, ठीक है। अब लास्ट वाला आ गया है कौन सा बच्चों, लास्ट वाला कौन सा है? हाँ, पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो बच्चों the Royal Swedish Academy of Sciences, the Royal Swedish Academy of Sciences, the Royal Swedish Academy of Sciences. ये साइंस वाला जो है ना, ये फिजिक्स वाला भी देगा और ये केमिस्ट्री वाला भी देगा, यानी the Royal Swedish Academy of Sciences, उसके द्वारा ये फिजिक्स का नोबेल, केमिस्ट्री का नोबेल दोनों ही प्रदान किया जाता है, ठीक है। चलो <laughs> अब आगे हम रसायन विज्ञान पे। देखो रसायन मतलब केमिकल। अब आपके घर में जब पुताई होती है ना, क्या पुताई होती है यानी पेंट होता है, हमारे गांव में नॉर्मल हमारी गांव की भाषा में उसे पुताई बोल देते हैं, ठीक है। तो जब ये पेंट होता है ना, तो भाई है ना, पेंट किससे करते हो? ब्रश से ही तो करते हो, ब्रश से। जब भी दिवाली पे पेंट होता है तो किससे करते हो बच्चों? ये करते हो आप ब्रश से। तो लुइस जो है ना, लुइस वो ब्रश किसके साथ? ब्रश के साथ पुताई कर रही है या कर रहा है, कुछ भी मान लो, ये लड़की का नाम भी हो सकता है, लड़के का भी, ठीक है। तो क्या होता है ये बच्चों, ये क्या होता है, ये पुताई कर रहा है लुइस। क्या कर रहा है लुइस? कर रहा है पुताई, ठीक है। तभी एलेक्सी आई वहां पर, कौन आई? एलेक्सी आई और बोली एक एक मोव, एक मुझे भी दे दे भाई। मो है ना, गांव में कह देते हैं ना मोए, आजकल तो मोए मोए पता नहीं क्या बत, वो हर कमेंट के नीचे मोए मोए क्या मिलता है, नॉर्मल मतलब एक वर्ड है आजकल बहुत, अब मुझे ये तो नहीं पता कहाँ कैसे यूज होता है, लेकिन वो बहुत जगह देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो एक मोव मतलब एक मुझे भी दे दे भाई, एक मुझे भी दे दे भाई। एलेक्सी आई और बोली एक मुझे भी दे दे। तो लुइस जो है ब्रुश, क्या बच्चों, लुइस ब्रुश से पुताई कर रहा है, पेंट कर रहा है, ठीक है। तो एलेक्सी आई और बोली एक मुझे भी दे दे। अब जब पेंट है ना, तो पेंट आप जब भी डालोगे तो उसमें केमिकल वगैरह भी तो डाला जाता है, पेंट नॉर्मल तो नहीं बनेगा, केमिकल भी डालना पड़ेगा। तो इसलिए आपको क्या करना है भाई, ये ये जो ब्रश है ना, ब्रश से हो रहा है पेंट, और पेंट को आप किससे, केमिस्ट्री से रिलेट करोगे, किससे, केमिस्ट्री से। तो लुइस आई और बोली एक मूवी दे दे भाई, एक मुझे भी दे दे, है ना। तो वो क्या कह रही है, है ना, लुइस आई, लुइस जो है बच्चों ब्रश लेके पेंट कर रहा है, एलेक्सी आई। लुइस क्या कर रहा है, ब्रश लेके पेंट कर रहा है, एलेक्सी आई। तो कह रहा है नहीं भाई मैं नहीं दूंगा, क्यों, मांग के लाया हूं मैं, है ना, मांगने को। अगर ग्रेटर नोएडा की भाषा में देखोगे ना, मांगना, तो इसे बोलते हैं मोंगना। क्या बोलते हैं? मोंगना। तो कह रहा है मांग के लाया हूं बावली, अरे बावली लड़की मैं इसे मांग के लाया हूं, तुझे ना दे सकूं ये ये पेंट जो है बड़ी मुश्किल से ब्रुश जो है लेके आया हूं मैं दो दो, है ना। क्यों? क्योंकि एक जो है इस कलर का हो जाएगा, एक दूसरे कलर का हो जाएगा, या हम दोनों भाई कर लेंगे एक साथ पेंट, पर मांग के लाया हूं बावड़ी, तुझे ना दे सकें, ठीक है। ऐसे मत आइयो अब दोबारा मांगने के लिए, ठीक है। चलो तो ये हो गया। किसके लिए दिया गया है? क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए। अब क्यों भाई, क्यों क्यों कर रहे थे वो ब्रश से पेंट? क्योंकि जगह जगह दीवार पे डॉट से बन गए थे, है ना। बच्चों ने नॉर्मल छोटे छोटे डॉट से बना दिए थे, इसलिए ताकि वो डॉट जो है मिट जाए, इसके लिए क्या कर रहे थे बच्चों, इसके लिए ही ब्रश कर रहे थे, यानी कि ब्रश कर रहे थे, पेंट कर रहे थे। पेंट को आपको रिलेट करना है किसके साथ? पेंट को आपको रिलेट करना है बच्चों रसायन विज्ञान के साथ, ठीक है, यानी केमिकल वाली विज्ञान के साथ बच्चों, ठीक है। कौन प्रदान करता है? तो वही the Royal Swedish Academy of Sciences, ठीक है। चलो जल्दी से दो तीन मिनट में ये महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। अर्थशास्त्र के लिए नोबेल कब शुरू हुए? 1969 में। आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा और जो नोबेल पुरस्कार है वो 1901 में शुरू नहीं हुआ था। तो ये जो बच्चों इकोनॉमिक्स वाला है इसकी शुरुआत हुई 1969 में, जबकि ये एस्टेब्लिश हो गया हो गया था कब? 1968 में। इसमें दो सवाल आते हैं, पहली बार कब दिया गया? 1969 में। कब स्थापना हुई? 1968 में। तो दो चीजें याद रखनी है। पहले भारतीय कौन है जिन्हें नोबेल मिला था? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी को मिला था। पहले भारतीय रविंद्रनाथ टैगोर जी को, और यह भी कह सकते हो आप कि पहला किनको मिला था, यानी एशिया में, तो एशिया में भी रविंद्रनाथ टैगोर जी को ही मिला था बच्चों। और पहली भारतीय महिला मदर टेरेसा 1979 में। कब? 1979। रविंद्रनाथ टैगोर जी को 1913 में मिला था, लेकिन इन्हें मिला 1979 में। तो इकोनॉमिक्स के लिए नोबेल की शुरुआत 1969 में पहली बार दिए गए, स्थापना हो गई थी 1968 में। पहले भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर 1913 में दिया गया। बच्चों एशिया के भी पहले यही हैं, ठीक है। और नोबेल पाने वाली पहली भारतीय महिला मदर टेरेसा बच्चों, ठीक है। चलो ये मैंने अंग्रेजी में लिख दिए हैं, आप देख लेना। नोबेल से सम्मानित तीन बार, जो एकमात्र संगठन तीन बार सम्मानित हुआ है, एक संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है जिसे तीन बार नोबेल दिया गया है, वो है Red Cross. International Red Cross Committee इसे बोलते हैं, इसे तीन बार नोबेल दिया गया है, ठीक है। तीन बार नोबेल इसे दिया गया है बच्चों। गणित का नोबेल किसे कहा जाता है? तो एबेल पुरस्कार को। दूसरा सवाल ये बनता है, एकमात्र जो संगठन है जिसे दिया जाता है नोबेल, जिसे दिया गया है बच्चों तीन बार शांति का नोबेल, तो वो कौन सा है? वो है इंटरनेशनल रेड क्रॉस। और गणित का नोबेल पुरस्कार एबेल पुरस्कार को कहते हैं बच्चों, ठीक है। और एक बहुत महत्वपूर्ण के दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाली पहली और एकमात्र महिला। दो अलग क्षेत्र का मतलब है, एक तो उन्होंने जो छह क्षेत्र हैं, छह एरिया हैं जिनमें दिया जाता है, ऐसे तो हैं कि भाई उन्हें एक बार फिजिक्स का मिल गया, फिर किसी चीज के लिए फिर मिल गया, लेकिन दो अलग-अलग क्षेत्रों में, तो ये है मैरी क्यूरी, इन्हें फिजिक्स का भी मिला, इन्हें केमिस्ट्री का भी मिला, फिजिक्स का भी और केमिस्ट्री का भी। किसका? फिजिक्स का भी और केमिस्ट्री का। और सबसे कम उम्र में नोबेल जीतने का श्रेय किसे जाता है बच्चों? श्रेय जाता है मलाला यूसुफजई को। किसको? मलाला यूसुफजई को। जल्दी से रिवीजन करेंगे। जब आपको रिवीजन करना हो, रिवीजन के बाद आप मुझे जरूर कमेंट छोड़ेंगे कि कितना आपने याद किया, कितने परसेंट इस क्लास से, ठीक है। तो रिवीजन जल्दी से देखिए एक बार कि बच्चों नोबेल प्राइज, जब भी आपको रिवीजन करना हो तो आप यहीं से वीडियो को फिर से देखेंगे, नोट्स की जरूरत उससे नहीं पड़ेगी। किसकी याद में दिया जाता है? तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। कहाँ के वैज्ञानिक थे? स्वीडन के वैज्ञानिक थे। डायनामाइट की खोज किसने की? अल्फ्रेड नोबेल ने की। पुरस्कार कब शुरू हुए? 1901 से इनकी शुरुआत की गई बच्चों। कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? छह क्षेत्रों में दिया जाता है। क्या शांति में दिया जाता है? बिल्कुल जी। साहित्य यानी लिटरेचर के लिए दिया जाता है। फिजिक्स में दिया जाता है, दिया जाता है बच्चों। केमिस्ट्री में दिया जाता है, दिया जाता है। बायोलॉजी में दिया जाता है, नहीं दिया जाता बच्चों। चिकित्सा विज्ञान यानी मेडिसिन या फिजियोलॉजी जिसे बोलते हैं, हाँ जी दिया जाता है। इकोनॉमिक्स में दिया जाता है, बिल्कुल दिया जाता है इकोनॉमिक्स में भी बच्चों, ठीक है, इकोनॉमिक्स में भी दिया जाता है। शांति का मिला है नरगिस मोहम्मदी को। नरगिस मोहम्मदी फैलानी है शांति बच्चों, ठीक है, ईरान की मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं। व्हाइट टॉर्चर की लेखिका कौन है? ये भी नरगिस मोहम्मदी है, ठीक है। कौन देता है? नॉर्वे की संसद एक पांच सदस्यीय समिति बनाती है, वो इसे देते हैं बच्चों, ठीक है, है ना। साहित्य का नोबेल, तो साहित्य लेके, हिंदी साहित्य लेके जॉन फंस गया भाई। क्या फंस गया? जॉन फंस गया। और इसे कौन देता है? स्वीडिश साहित्य अकेडमी, स्वीडिश साहित्य अकेडमी से प्रदान करती है बच्चों। चिकित्सा ध्यान रखना है, मतलब इलाज। तो अगर आजकल कैट भी काट लेना, बिल्ली भी, तो वाइजमैन क्या करते हैं? डू मतलब क्या करते हैं? तो वाइजमैन तो भाई उसका भी टीका लगवा लेते हैं। चिकित्सा कैसे करते हैं? उसका भी टीका लगवा लेते हैं। तो इसका किस लिए दिया गया है? एमआरएनए टीकों पर जो उन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किया है, जो इनके महत्वपूर्ण कार्य ने कोविड नाइनटीन की वैक्सीन बनाने में भी क्या बच्चों महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, तो ये उसके लिए, उस काम के लिए इन्हें दिया गया है। तो याद रखना है चिकित्सा, ठीक है, चिकित्सा कैट भी काट ले तो वाइजमैन क्या करते हैं कि भाई फिर तो टीका लगवाते हैं, सीधा क्या लगवाते हैं? टीका लगवाते हैं। और चिकित्सा का कौन देता है? कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट। कौन देता है बच्चों? कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट।
अर्थशास्त्र का नोबेल तो ध्यान रखना है भाई क्लॉडिया गोल्डन, यानी जो चारों तरफ से गोल्ड, गोल्ड से क्या हो बच्चों, घिरा हुआ हो, क्योंकि अर्थशास्त्र मतलब पैसे का शास्त्र, और पैसे का शास्त्र किस पे पैसे हैं उसी से रिलेटेड हो जाएगा बच्चों, ठीक है। और इनका किस लिए, महिलाओं का जो श्रम बाजार है उसके परिणामों के बारे में हमारी समझ को और बेहतर बनाने के लिए इन्हें ये दिया गया है। और प्रदान कौन करता है, अर्थशास्त्र की बात आ गई तो स्वीडन का सेंट्रल बैंक है, जैसे हमारा आरबीआई है वैसे ही स्वेरिग्स रिक्स बैंक, स्वेरिग्स रिक्स बैंक बच्चों, है ना। अब आगे भौतिकी के पर तो मैंने बताया था एनी नाम की लड़की है, बहुत हो हल्ला करती है, कोई भी फिजिकल चीज आ जाए उसके पास, भौतिक चीज आ जाए, कोई कार आ जाए, चाहे गाड़ी आ जाए, चाहे अच्छा फोन आ जाए, तो उसकी नानी आई, नानी ने कही प्यारी पियरे एगोस्टिनी, ध्यान रखना है प्यारी कोई बच्चों ईगो नहीं रखनी, प्यारी कोई ईगो नहीं रखनी है, बड़ी दिक्कत हो जाएगी लाइफ में, है ना, क्योंकि ये भौतिक चीजें हैं, ये एक सेकंड में ही एटो सेकंड वाला आ जाएगा, एक सेकंड में ही उड़ जाती हैं इधर उधर बच्चों, है ना। और फेंक दे फेरेंक क्रॉस, फेंक दे इस ईगो को दूर, क्रॉस लगा दे इस पे, इसका कोई फायदा नहीं है। तो याद रखना है पियरे एगोस्टिनी भौतिकी, फेरेंक क्रॉस भौतिकी, एनी एल हुइलियर भौतिकी के लिए इन्हें दिया गया है। और यहाँ एटो सेकंड के भाई भौतिक चीजें हैं, क्या पता अगले ही पल आपके पास से कहाँ चली जाए, ठीक है। चलो ये आपको रखना है याद। रसायन का नोबेल जो है, रसायन तो मैंने कहा था रसायन मतलब केमिकल, अगर आप पेंट कर रहे हो ना तो आपको ब्रश चाहिए, उस पेंट में क्या होते हैं, केमिकल होते हैं। तो लुइस जो है वो ब्रश लेके लगा हुआ है अपने घर पे, लगा हुआ है अपने घर पे, ध्यान रखना है बच्चों। तभी एलेक्सी आई और बोली भाई एक मुझे भी दे दे, एक मोव, एक मोव एक मुझे भी दे दे ब्रश। तो भाई ये कह रहा है भाई मोंग के, मोंगी मैं खुद मोंग के लाया हूं, बावड़ी मत हो लड़की, मैं खुद मोंग के लाया हूं, मैं तुझे ब्रश दे नहीं पाऊंगा, बहुत महंगे ब्रश हैं, ठीक है, खो खा देगी तू, ठीक है, खो देगी ने। तो क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए क्वांटम डॉट्स तो ऐसे भी याद रखना है जब पेंट कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि पूरी दीवार पे डॉट्स बने हुए हैं छोटे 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 छोटे, इसलिए। और ये दोनों जो फिजिक्स और केमिस्ट्री का कौन देता है, the Royal Swedish Academy of Sciences, the Royal Swedish Academy of Sciences इन्हें देते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये मैंने पहले ही बताई दिए तथ्य। एक चीज और बता दूं, इस बार हम क्या करेंगे बच्चों, <laughs> इस बार हम ये करेंगे कि हर पांच क्लास का, हर पांच क्लास के बच्चों जब पांच क्लास हो जाएंगे तो दो तीन दिन जब उनको हो जाएंगे, ठीक है, तो उस पांच क्लास के जो पचास सवाल बनाएंगे और ये देखेंगे कि आपको कितनी चीजें उसमें याद हुई।
उससे आपके दो फायदे होंगे, एक रिवीजन भी हो जाएगा और एक नॉर्मल जो आपको क्या होगा बच्चों, एक नॉर्मल आपका रिवीजन हो जाएगा, प्लस पचास सवाल जो है आपको इस फॉर्म में भी आ जाएंगे कि अगर सवाल पूछा जाता है तो कैसे। अब लास्ट में आप एक बार ट्राई कर लो दो मिनट के अंदर कि आपको याद है या नहीं, याद मैं भी देख लेता हूँ मुझे याद हुआ है नहीं। नरगिस मोहम्मदी, मोहम्मदी को हम पढ़ रहे थे मोहब्बती, और जब मोहब्बती पढ़ लिया तो ध्यान रखना है, फिर क्या याद रखना है कि भाई फिर शांति है ना, यानी कि जो शांति के लिए काम करे, ठीक है। चलो जॉन फंस गया था क्या लेके, साहित्य लेके, तो लिटरेचर के लिए जॉन फासे को दिया गया है बच्चों, ठीक है, है ना। अगर कैट भी काट ले तो क्या इलाज करवाओगे, क्या इलाज यानी मेडिसिन, भाई वाइजमैन तो क्या करते हैं, वो तो वैक्सीन लगवा लेते हैं। तो कैटलिन कारिको और ड्रू वीजमैन जो हैं, ड्रू वीजमैन, इन दोनों को चिकित्सा का पुरस्कार दिया गया है। गोल्डन पूरी तरफ से, चारों तरफ से गोल्डन, जैसे क्लाउड में घिर जाते हैं हम, वैसे ही गोल्डन कौन हुआ पड़ा था, क्लाउडिया गोल्डन, यानी कि अर्थशास्त्र का पुरस्कार। किसका, अर्थशास्त्र का बच्चों, क्लाउडिया गोल्डन, ठीक है। चलो एनी जो है हर बात पे हो हल्ला करती थी, क्यों, क्योंकि भौतिक चीजें उसके पास जब भी आती थी है ना, तो भाई वो हो हल्ला करती थी। तो जब भौतिक चीजें आती थी तो नानी आई, नानी ने समझाई पियरे एगोस्टिनी के प्यारी ज्यादा ईगो में मत रहे, फेंक दे इस ईगो को दूर, क्रॉस लगा दे इस पे, क्योंकि भौतिक चीजें कभी किसी की नहीं हुई, ये तो लाइफ में आनी जानी लगी रहती हैं बच्चों, ठीक है। इसके बाद लुइस जो है ब्रूस से क्या कर रहा था, पेंट, और पेंट कर रहा था तो पेंट में था बच्चों केमिकल यानी रसायन विज्ञान से संबंधित है। जब ये पेंट कर रहा था तो क्या बच्चों एलेक्सी आई थी वहां पर, पेंट करते हुए देख के, लुइस को पेंट करते हुए देख के एलेक्सी आई, बोली एक मुझे भी दे दे, और वो बोला नहीं भाई मांग के लाया हूं मैं तो, बावड़ी मत हो छोरी, ये ना मिले, ये तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, मैं मांग के लाया हूं, फिर मुझे पैसे देने पड़ जाएंगे उसके, क्या देने पड़ जाएंगे, <coughs> पैसे देने पड़ जाएंगे, ठीक है। चलो बच्चों, तो देखो सबसे मुश्किल टॉपिक था ये, डिफिकल्ट टॉपिक मैंने रखा जानबूझ के, क्योंकि मुझे एक चीज लगती है बच्चों, बुरा मत मानना, लेकिन मुझे एक चीज लगती है कि जिसकी इच्छा शक्ति कम हो, जिसके जो रगों में खून की बजाय पानी बह, बहता हो, उसे ना फिर जो वो यात्रा शुरू करे, वो फालतू में परेशान हो कुछ दिन तक, इससे तो अच्छा है कि वो पहले ही रुक जाए, इससे तो अच्छा है क्या वो पहले ही रुक जाए। तो जिसे लगता है कि इस मुश्किल चीज को भी मैं कर लूंगा तो वही आगे बढ़ेगा, वरना तो अपना हथियार डाल के भाई जैसे पाकिस्तान ने उन्नीस सौ इकहत्तर में डाल दिए थे वैसे अपना संधि कर लेगा आदमी, ठीक है। तो जो इसके बाद भी इतनी मुश्किल चीजें भी कर लेगा, मेरी पढ़ाई के लिए खुद का रूल भी यही है, मुश्किल चीज़ों से शुरुआत करो जिससे कि आपको बाकी सब चीज़ें क्या लगे, आसान लगे बच्चों। जिसने शुरू में मुश्किल ज़िंदगी देख ली उसे बाकी सारी ज़िंदगी आसान दिखती है। तो इसीलिए मैंने मुश्किल चीज़ से शुरुआत की है। कल थोड़े हल्के वो आएंगे पुरस्कार, फिल्म पुरस्कार कल हम करेंगे। पुरस्कार ही ये क्लास भाग दो है, लेकिन फिल्म पुरस्कार करेंगे, उसको भी हम क्लास में ही याद करने की कोशिश करेंगे। आप एक कमेंट जरूर छोड़िएगा कि ये जो है ये टॉपिक जो बहुत महत्वपूर्ण भी है, बहुत मुश्किल भी है, कि अगर आपको इससे अभी सवाल आ जाए कम से कम कि कौन से क्षेत्र के लिए किसे मिला है, तो आपके वो लगभग कितने परसेंट तैयार हो गए हैं। आपका जो भी बच्चों, जो भी आपका आ, कोई डाउट हो तो आप डाल दीजिए, मैं कल तक सारे कमेंट पढ़ के जो जो क्वेश्चन उसमें जवाब देने लायक है, जिनकी जानकारी मेरे पास होगी, मैं आप सबको आपको मतलब कल की क्लास में वो बता दूंगा। अभी के लिए इतना ही रखते हैं। अगर क्लास किसी को गलती से पसंद आ गई हो तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।